हेलो दोस्तों, welcome to coding DUNIYA। इस वीडियो में हम searching algorithms के बारे में पढ़ेंगे। जनरली सर्चिंग ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जो भी हम डाटा को स्ट्रक्चर करते हैं, जो भी डाटा को स्ट्रक्चर करते हैं, किसी भी वे में स्ट्रक्चर करते हैं, तो सबसे ज़्यादा यूज़ हमें पड़ता है उस डाटा में कोई भी अगर एलिमेंट है तो उस एलिमेंट को रिट्राइव करना। तो रिट्राइव कैसे करेंगे, अपने पूरे डाटा में हम उसे सर्च करेंगे और उसे रिट्राइव करके एज आउटपुट देंगे अपने प्रोग्राम में, तो उसे ही सर्चिंग कहते हैं। तो searching algorithm क्या होता है? A searching algorithm is an algorithm that retrieves information stored within some data structure. कोई भी data structure में जो भी इंफॉर्मेशन स्टोर्ड है उसे रिट्राइव करने के प्रोसेस को searching algorithm कहते हैं। सिंपल। अभी जनरली दो searching, searching algorithm फेमस है, linear search and binary search. हम इस वीडियो में linear search के बारे में पढ़ेंगे और नेक्स्ट वीडियो में बाइनरी सर्च के बारे में पढ़ेंगे। तो देखते हैं दोनों में दोनों क्या है। Linear search, linear search, linear search और sequential search is a method for finding a target value within a list. List करने का मतलब कुछ भी, कोई भी सीक्वेंशियल data structure हो, जैसे कि array हो गया या लिंक लिस्ट हो गया, ऐसा जो भी सीक्वेंशियल, अ, data structure होते हैं उन सभी में एलिमेंट को फाइंड कर, अ, फाइंड करने का मेथड को linear search कहते हैं। और इसे सीक्वेंशियल सर्च इसलिए कहते हैं क्योंकि जो भी, जैसे कि हम array का एग्जांपल लेते हैं, array का ये इतने सारे एलिमेंट है, तो ली-, अ, linear search क्या करता है कि एक एक करके हर एक एलिमेंट के पास जाता है और टारगेट एलिमेंट को फाइंड करता है। अगर उस, वो, वो टारगेट एलिमेंट उस मिल जाता है तो उसे रिटर्न कर देता है और सर्चिंग बंद कर देता है। तो ये क्या कर रहा है, एक एक करके सीक्वेंस वाइज हर एक एलिमेंट के पास जा रहा है, इसलिए इसे सीक्वेंशियल सर्च भी कहते हैं। ओके, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है वो देखते हैं। इट सीक्वेंशियली, जैसा मैंने बताया, it sequentially checks each element of the list for target value until a match is found और until all the elements had been searched. अगर मैच फाउंड हो गया तो उसका इंडेक्स रिटर्न कर देगा, की भी बोलते हैं बहुत जगह, की या इंडेक्स रिटर्न कर देगा। अगर मैच फाउंड नहीं होगा तो कुछ भी माइनस वन या कुछ भी एरर कोड रिटर्न कर देगा कि हमारा सर्च अनसक्सेसफुल हो गया। और इसके साथ सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि ये दोनों में काम करता है, दोनों तरह के, अ, डाटा में काम करता है। आइदर आपका डाटा सॉर्टेड हो या आपका डाटा अनसॉर्टेड हो। सॉर्टेड करने का मतलब कि असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज्ड हो आपका डाटा, और, अ, अनसॉर्टेड में करने का मतलब कि किसी भी वे में अरेंज ना हो, अरेंज हो बट किसी भी ऑर्डर में अरेंज ना हो, तो उसे अनसॉर्टेड डाटा कहते हैं। तो हमारा जो, अ, linear search है वो सॉर्टेड एंड अनसॉर्टेड डाटा दोनों में काम करता है। पर जो हमारा बाइनरी सर्च है वो सिर्फ और सिर्फ सॉर्टेड डाटा में ही काम करता है। तो ये बाइनरी सर्च के साथ डिमेरिट होता है और linear search के साथ ये एक प्लस पॉइंट है। तो समझ में आया linear search सिक्वेंशियल होता है, कैसे इस ये वर्क करेगा वो समझ में आया। तो एक प्रोग्राम में से इम्प्लीमेंट करके देखते हैं कि linear search कैसे काम करता है। सिंपल सा इसका एक छोटा सा प्रोग्राम बनता है, ये बस छोटा सा प्रोग्राम है, किस तरह से काम करता है वो देखते हैं। जैसा कि अगर मैं एक एग्जांपल लेता हूँ array का, मैं एक array का एग्जांपल अगर लेता हूँ तो जो हमारा linear search होगा तो उसको उसमें हम एक array को पास करेंगे। प्रोग्राम देखते हैं, ये तो समझाने के लिए प्रोग्राम क्या है कि जो हमारा linear search का प्रोग्राम है वो एक array को लेगा, क्योंकि array, array यहाँ पे array का linear search हम किए हैं, चाहे तो दूसरे, दूसरे data structure का भी सर्चिंग कर सकते हैं। यहाँ पे array का एग्जांपल लिए हैं, अगर array है तो किस तरह से हम करेंगे। तो हम array को इस फंक्शन में एज आर्गूमेंट लिए, array का साइज लिए और टारगेट एलिमेंट लिए। ओके, टारगेट एलिमेंट जिसे हमें फाइंड करना है। तो फिर हमें कोई भी लूप लगा सकते हैं। हम यहाँ पे फॉर लूप का यूज़ कर रहे हैं, आप चाहे तो कोई भी लूप लगा सकते हैं। लूप काउंटर जीरो से स्टार्ट हुआ क्योंकि array स्टार्ट जीरो से होता है, तो लूप काउंटर हमारा जो इंडेक्स है वो जीरो से स्टार्ट हुआ, कहाँ तक जाएगा, साइज़ तक, साइज़ से एक छोटे तक, क्योंकि जो array का एलिमेंट होता है अगर एन साइज का array है तो एलिमेंट एन माइनस वन तक होता है, तो ये इंडेक्स स्मॉलर देन साइज तक जाएगा और इंडेक्स एक एक करके बढ़ते जाएगा। अब अंदर में चेक क्या करेगा, इफ़ जो array इंडेक्स है वो टारगेट के इक्वल है, अगर वो टारगेट इक्वल है तो रिटर्न कर देगा इंडेक्स को, उस टारगेट के इंडेक्स को, नहीं तो लूप फिर से रन करेगा और रन करते रहेगा। अगर, अगर जो जिस एलिमेंट को हम फाइंड कर रहे हैं हमारे array में नहीं मिलता है तो लूप ख़त्म हो जाएगा साइज तक जाकर और माइनस वन रिटर्न कर देगा, जो कि हमें बताएगा कि हमारा सर्च अनसक्सेसफुल है। सक्सेसफुल मतलब कि हमें कोई भी इंडेक्स रिटर्न करेगा और इंडेक्स है पॉजिटिव होता है, तो जब भी पॉजिटिव नंबर हमें एज आउटपुट मिलेगा तो हम समझ जाएंगे कि हमारा जो सर्चिंग है वो सक्सेसफुल हुआ है। अगर निगेटिव नंबर मिल रहा है तो हमारा सर्चिंग अनसक्सेसफुल हुआ है। तो बस यही हमारा प्रोग्राम है। तो इसे एक एग्जांपल पे करके देखते हैं। जैसे कि हमारा ये एक array है twenty thirty ten five four three hundred ninety element का, और जिसका साइज एट होगा क्योंकि जीरो से सेवन तक जा रहा है, साइज एट है। तो ये linear search में जाएगा, एक array साइज जाएगा, साइज एट है। टारगेट एलिमेंट मान लेते हैं हमें फोर को सर्च करना है तो टारगेट एलिमेंट फोर जाएगा। तो सबसे पहले हमारा स्टार्ट करेगा सर्चिंग फॉर लूप जीरो से ए जीरो पे देखेगा, ए जीरो पे हमें फोर मिला नहीं मिला, तो ये जो हमारा आई का वैल्यू है आई के वैल्यू को इंक्रीज़ करेगा, आई के वैल्यू को इंक्रीज़ करेगा तो अब ए आर आर आई हो गया, ए आर आर वन हो गया। यहाँ पे पहले जीरो पे चेक किया नहीं मिला तो फिर आई, आई को इंक्रीज़ किया तो ए आर आर वन हो गया।
तो वन पे वैल्यू को देखा, टारगेट वैल्यू नहीं मिला, फिर आई का वैल्यू को इंक्रीज़ किया, उस पर वैल्यू देखा नहीं मिला, फिर आई के वैल्यू को इंक्रीज़ किया, उस पर वैल्यू देखा नहीं मिला, फिर आई के वैल्यू को इंक्रीज़ किया, उस पर वैल्यू देखा मिल गया। तो ये ये फोर के रिसेंबल में जो भी इंडेक्स है, आई का वैल्यू, आई का वैल्यू ही इंडेक्स को डिनोट कर रहा है, हमारा लूप काउंटर जो है वही इंडेक्स को डिनोट कर रहा है, तो हम इसे रिटर्न कर देंगे अपने मेन फंक्शन में। अगर मान लेते हैं हम इसमें जो भी एलिमेंट है उसे फाइंड नहीं कर रहे, जैसे कि इसमें नाइनटीन नहीं है, नाइनटीन को अगर हमें फाइंड करना होता तो कैसे करते हैं? तो नाइनटीन को फाइंड करना होता तो कैसे करते हैं? तो सबसे पहले वन पे देखता नाइनटीन नहीं है, टू पे देखता नाइनटीन नहीं है, थ्री पे देखता नाइनटीन नहीं है, फिर इंक्रीज करके फोर्थ मतलब पोजीशन फोर्थ थर्ड और जो हम नंबर नंबरिंग कर रहे हैं उसमें फोर्थ, यहाँ देखता नाइनटीन नहीं है, फिर यहाँ जाता नाइनटीन नहीं है, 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 हमारा लूप का लूप एंड हो जाता, हमारा लूप एंड हो जाता। लूप एंड होने के बाद हम लूप एंड हो जाता तो हमारा फंक्शन में क्या था, मतलब कि हम हमारा सर्च अनसक्सेसफुल अनसक्सेसफुल हो गया तो क्या रिटर्न करेगा, minus one, minus one main function में रिटर्न कर देगा। बस यही हमारा linear search का प्रोग्राम था, सिंपल प्रोग्राम आपको समझ में आया। बस एक लूप लगाएंगे जो कि पूरे सर्च पूरे एलिमेंट को सर्च करेगा, जब हमें हमारा टारगेट एलिमेंट मिल जाएगा तो उसे रिटर्न कर देगा, नहीं तो माइनस वन को रिटर्न करेगा। linear search में बस यही था। तो एक बार इसे समराइज़ कर देते हैं। दो तरह का सर्चिंग टेक्निक होता है, linear search and binary search. Binary search के बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, linear search के बारे में इस वीडियो में पढ़ रहे हैं। तो linear search sequential search searching technique होता है। सिक्वेंशियल करने का मतलब कि जो भी हमारे एलिमेंट्स होंगे उन पे एक एक करके ये जाएगा और टारगेट एलिमेंट को ढूंढेगा, टारगेट एलिमेंट मिलेगा तो उसे रिटर्न कर देगा। और ये सॉर्टेड हो या अनसॉर्टेड हो डाटा, दोनों पे वर्क करता है। ये हमारा प्रोग्राम है linear search का। एज आर्गूमेंट ये array लेगा, array का साइज लेगा और टारगेट लेगा और अंदर में लूप लगाया। इस array का साइज लेना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हमें array का जो लूप चलाना है वो array के साइज तक ही चलाना है, इसलिए साइज लेना इंपॉर्टेंट है टारगेट एलिमेंट मैच करने के लिए, और array में कर रहे हैं इसलिए array ले रहे हैं। ये linear search array पे हुआ है, आप linear search लिंक लिस्ट पे भी कर सकते हैं, उसमें मेथड दूसरा होता है तो वो हम पढ़ेंगे लिंक लिस्ट में। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं बाइनरी सर्च के साथ। Thank you for watching guys.